हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Vivo Y300 phone में आप लोग double tap screen on कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास एक Vivo Y300 phone है और इस फ़ोन में जो है आपको double tap screen on करना है। अगर आप लोग चाहते हो कि गाइस जब भी आपके फ़ोन के स्क्रीन में डबल टैप की जा किया जाए तो आपको जो स्क्रीन है वो बंद हो जाए और इसी बंद स्क्रीन में डबल टैप करके आप लोग अपने स्क्रीन को ऑन कर सकते हो। तो इसका फ़ायदा क्या होगा गाइस, अगर आपके फ़ोन का पावर बटन ख़राब हुआ तो आपको इसका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। विदाउट पावर बटन पे क्लिक किए अपने फ़ोन के स्क्रीन को ऑन ऑफ कर सकते हो बिना पावर बटन के। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में double tap screen on कर सकते हो, आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Double tap screen on करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी का। तो आपको इस शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद स्मार्ट मोशन का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इस स्मार्ट मोशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा guys smart screen on off का। तो आपको इस स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, डबल टैप टू वेक और double tap to turn off. दोनों को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद होम स्क्रीन में जाएंगे और होम स्क्रीन में डबल टैप करेंगे तो देख सकते हैं स्क्रीन बंद हो चुका है और देख सकते हैं पावर बटन पे मेरा हाथ नहीं है गाइस, और इसी बंद स्क्रीन में हम यहाँ पर डबल टैप करेंगे तो स्क्रीन ऑन भी हो जा रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Vivo Y300 phone में double tap screen on कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।